जास्टिस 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 जास्ट पीडिता के पिताने भी लगाए हैं गंभीर आरूप विरोध के बीच फुटबॉल मैच को भी करना पड़ा है कैंसल कोलकाता में ट्रेनी डॉक्चर के रेप मर्डर केस पर सुप्रीम कोट ने रविवार को स्वतह संग्यान ले लिया बीस अगस्त को सुबह साथे दस बजे चीफ जस्टिस डीवाई चंदरचूर की बेंच मामले की सुनवाई करेगी इसमें तीन जज होंगे सीजी आए के अलावा जस्टिस जेवी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्डा इसमें शालत रहेंगे अब देखना ये है कि 20 अगस्त याने की मंगलवार को इस मामले में क्या होता है लेकिन इससे पहले हिला कर रख देने वाली इस बारदात पर खूब हंगामा और राजनिती भी हुई है एक तरफ डॉक्टर्स पूरे देश में प्रदर्शन कर रहें दूसरी तरफ इस पर सियासत का रंग चढ़ता जा रहा है और गाला होता जा रहा है बीजेपी ने ममता सरकार को घेरा हमने देखा कि शुकरवार को खुद ममता बेनर जी भी सड़क पर उत्री और प्रदर्शन करती नजर आई इंसाफ मंगती वो भिताव जब उनकी ही सरकार प्रदेश में है और वो खुद मुख्यमंतरी की कुरसी पर है ममता बेनर जी की इस प्रदर्शन पर लगातार कई दल बीजेपी समेट सवाल उठा रहें महीं कोलकाता की घटना के विरूध में देश भर में डॉक्टर्स के विरूध प्रदर्शन का आज नौवा देन रहा मामले की जाज करें CPI ने बताया कि आरोपी संजय का साइकोलोजिकल टेस्ट भी किया गया है दरसल 9 अगस को कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलिज में ट्रेनी डॉक्टर का रेप हुआ और उसके बाद उसकी हत्या की गई 14 अगस की देर रात इसी अस्पताल में खुब हिंसा देखने को मिली इसके बाद डॉक्टर्स ने प्रदर्शन और तेज कर दिया गया कोलकाता पोलिस ने बीजेपी के पूर्व सांसर लॉकेट चटरजी को नोटिस जारी कर तीन बज़े के लिए आज पूछदाच के लिए बुलाया था पोलिस तरसल ये कह रही है कि ट्रेनी डॉक्टर की पहचान उजाकर करने का इन पर आरोप है इसलिए बुलाया इदर कोलकाता पोलिस ने टीमसी के सांसर सुखेंदु शेखर को भी समझ जारी किया और पूछदाच के लिए बुलाया उन पर भी केस को लेकर अफवाग और फर्जी खबरे पहलाने का आरोप है CBI की टीम आरजिगर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के इमर्जनसी वाड में 3D लेजर मैपिंग भी करने के लिए पहुची थी दरसल 14 अगस को जो तोड़ फोड होई और हिंसा होई इस मामली में कोलकाता पोलिस ने दो और लोगों को गिरफतार भी कर लिया है और आप तक इस मामली में 32 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है इदर केंदर की तरफ से आदेश आया कि हर दो घंटे में हर राज्य को कानून विवस्था के रिपॉर्ट देनी होगी 17 अगस की देर राद केंदर सरकार ने एक नया आदेश जारी किया है अब सभी राज्यों को हर दो घंटे में कानून विवस्था की चौनकारी ग्रेर मंत्रा लेके कंट्रोल रूम में पहुचानी होगी इमेल करना होगा, वाट्सेप करना होगा या फैक्स करना होगा अब एक चीज़ और आपको बता देए ताज़ अपडीट के आए, मेडिकल कॉलेज जहां घटना हुई, उसके पास 1663 लागू हो कही है जिसमें कहा गया कि अगले साथ दिनों तक, यहने 24 अगस्त तक यहां धरना प्रदर्शन नहीं किया जा सकता बंगाल सरकार महिला कर्मचारियों की सुरक्षा के लिए कुछ जरूरी घोशनाई भी कर सकती, इस बीच यह खबर आई इसमें क्या क्या हो सकता है, रात के समय काम करने वाली महिला कर्मचारियों के लिए रात्रेर साथ ही प्रोजेक्ट की शुरुआत हो सकती है यानि की महिला कर्मचारियों के साथ उनका कोई साथी भी रहेगा, वो अके लिए ड्यूटी पर नहीं होगी महिला डॉक्टर्स और नर्सों को बारा घंटे से ज्यादा काम करने की इजासत भी नहीं होगी नाइट ड्यूटी की अगर जहां तक बात है तो वो भी कम लगाई जाएगी महिला सुरक्षा के लिए जो हेल्प लाइन नंबर है आपात कालीन उसकी शुरुआत होगी मेडिकल कॉलेज और अस्पतालों में सुरक्षा जाच भी अब जरूरी करती गई है CPI की टीम ने इदर रविवार को हॉस्पिटल के उस इमर्जिंसी वाट की 3D लेजर मैपिंग की ये तकनिक दिवार से दिवार तक 360 डिगरी की तस्वीर ले पाती है आपको ये जानका रहरानी हो जाएगी ही कि इसमें खोन का एक छोटा सा छीटा भी कैप्चर कर लिया जाता है कहां से किस चीज की कितनी दूरी होती है उसकी मैपिंग हो जाती है इसके जरीए मैपिंग भी पेश होगी कोट को ये बताना आसान इससे हो जाएगा कि आखिर कहां से क्या हुआ कैसे पहले क्या हुआ प्र भाद में क्या हुआ फिर क्या हुआ तरसल पहले फोरेंसिक एक्षपर्ट still image लिया करते थैं यर वीडियो बना लिया करते कि पहले यहां से कोई दाखिल हुआ और पूरी मैपिंग आ जाती है इधर CBI ने आजिकर चैस्ट डिपार्टमेंट के हैड और सुपर असिस्टेंट समेथ अधिकारियों के मोबाइल फोन को कबसे में ले लिया है एन सबको फोरण से जाँच के लिया भेचा जाएगा एधरा नहीं पूर वो प्रिंसिपल अपने office में जो computer रिस्टमाल कर रहे थे उसे भी जाँच के लिया भेचा जाएगा चात्रा के computer के भी जाँच की जाएगी मोबाइल भी जाँचा जाएगा CBI ये पता लगाने की दरसल कोशिश में है कि क्या डॉक्टर का शव बरामत होने के बाद उसके कम्प्यूटर से कुछ छिलखानी या उसमें कुछ किया तो नहीं कहा रेपोर्ट मरडर की शिकार हुई पीडित लड़की जो है डॉक्टर उनके पिता का दर्द भी मीटिया के सामने आया उन्होंने कहा कि रात के तीन बचे से सुबह दस बचे तक किसी को भी क्या ओन डॉटी डॉक्टर की कोई ज़रुत नहीं पड़ी थी क्यों खोज भी नहीं हुए एराई की रिपोर्ट के मुताबिक पशेमंगाल की सीम मम्ता बेनरजी पर भी वो सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री तो न्याय दिलाने की बात कर रही है लेकिन फिर न्याय मांगने वाले आम लोगों को जेल में डालने की कोशिश क्यों हो रही है सुपर जाइंट्स बनाम इनामी इस्ट बंगाल मैच को रद किया कोलकाता में जो विरोध प्रदर्श नोरा इसकी वज़े से रवीवार को सौल्ट लिक स्टेडियम में होने वाले फुटबॉल डर्बी को भी रद कर दिया गया भारत में दरसल सबसे बड़ी फुटबॉल डर्बी कहे जाने वाले इस मैच में स्टेडियम में बड़ी संख्या में फैंस के जुटने की उमीद थी लेकिन जो हलात कोलकाता में बने हैं उसके बाद यहाँ पर ये मैच रद करना पड़ा है दूसरी तरफ पूरे देश में डॉक्टर्स का घुसा अभी भी थमा नहीं है लगातार प्रदर्शों हो रहे हैं OPD को बंद किया गया है और इससे हुआ क्या है OPD बंद होने की बज़े से कई लोगों को इलाज भी नहीं मिल पाया इस घटना के बाद दूसरी तरफ इस पर सियासत जमकर हो रही है जेपी नड्डा ने इस पर सवाल उठाया है ममता बनर जी पर सवाल उठाया है बीजेपी ने प्रदर्शन किया धर ममता बनर जी खुद सालक पर आ गई और कह रहे हैं कि उनको इंसाफ चाहिए किसके लिए लड़की के लिए अंसाफ चाहिए जबकि सत्ता में वे खुद है इसको लेकर तमाम तरीके के सवाल भी खड़े हो रहे है दूसरी तरफ पिता की तरफ से भी सवाल ख़़ा किया जा रहा है पिता ने यही कह दिया है अब तो कि हमको सरकार पर भरुसा ही नहीं है उनकी तरफ से और भी कई बात है कई कई उन्होंने सवाल भी खड़े किये है उन्होंने कहा है कि क्या किसी डॉक्टर की जरूरत अस्पताल में अगर ओन डूटी डॉक्टर है तो रात को तीन बज़े से काफी देर तक कई घंटों तक डॉक्टर गायब है और उसकी जरूरत किसी को नहीं पड़ी ऐसा कैसे हो सकता है उन्होंने अस्पताल प्रबंधन पर भी सवाल खड़े किये हैं उन्होंने कहा है कि इस मामले में छुपाया गया सच उन से छुपाया गया उनको सच बताया नहीं गया पहले कहा कि आपकी बेटी की तबियत बिगड़ी है फिर ये कहा कि बेटी ने सुसाइट कर लिया है और उसके बाद बात सामने आई कि कोई आया उनके पास और कहा कि सेटलमेंट कर लेना चाहिए तो ये सारी बातें इस मामले में सामने आ रही है और घुसा लोगों का बेहत चरम पर है इस घटना को लेकर अब देखना होगा कि जब सुप्रीम कॉर्ट इस पूरे मामले में सुनवाई करेगा क्योंकि सुप्रीम कॉर्ट ने मामले को सुनवाई राखी के अगले दिन यानि की 20 अगस्त को करने वाला है देखना होगा कि सुबह साले 10 बचे सुप्रीम कौर्ट में क्या कुछ इस मामले को लिकर होता है लेकिन लगातार ममता सरकार इस पूरे मामले में गिरती जा रही है और ममता सरकार से इस तीफे तक की मांग होने लगी है